Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, गणित का क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है किसी भी परीक्षा के लिए। मैथ्स आपको हमेशा परेशान करके रखता है, लेकिन हमने आपको सिखाया है अभी तक जादुई ट्रिक। हमारे चैनल के साथ जितने भी बच्चे जुड़े हुए हैं सभी को पता है कि SSC coaching center पे जादू ट्रिकें सिखाई जाती हैं। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो पूरा देख लीजिए, आपको भी जादू ट्रिक सीखने को मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, यदि x y बराबर 18 और x square plus y square बराबर 45 है तो x plus Y का मान क्या होगा? देखिए आपसे कह रहा है कि x और y कितना है 18। x और y दोनों के बीच में जब कोई साइन नहीं रहता है तो आप जानते हैं वहां पे गुना का साइन होता है, ठीक है। तो x और y कोई दो संख्या है जिनका गुना 18 है, यह कहा गया है। और फिर यह भी कहा गया है कि x का स्क्वायर और y का स्क्वायर दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा भाई 45, 45 हो जाएगा। तो वो दोनों संख्याएं क्या है, यही कह रहा है उसने कि वो दोनों संख्या क्या है कि दोनों का गुना करें तो 18 आ जाए और दोनों का स्क्वायर करके जोड़ें तो 45 आ जाए। ऐसी कौन सी संख्या होंगी, ज्यादा बड़ी तो होंगी नहीं। क्यों नहीं होंगी कि दोनों का स्क्वायर करके जोड़ने पर 45 आ रहा है, है कि नहीं। तो देखिए किस किस संख्या का स्क्वायर मैं कर सकता हूं, छोटी छोटी संख्याओं का। जैसे मैं 5 का स्क्वायर 25 कर लूं, 6 का स्क्वायर 36, 45 से ज्यादा हो जाएगा क्या इनका योग? बिल्कुल सही है। मैंने 6 का स्क्वायर किया, 6 का स्क्वायर किया, 36 हो गया। अब देखिए 45 में कितना कम है, 9 कम है ना, तो 9 मेरा 3 का स्क्वायर होता है, दोनों को जोड़ूंगा भैया 45 हो जाएगा, ठीक है, यहां तक सही है। लेकिन दोनों का गुना करूंगा तो 18 भी तो होना चाहिए, क्योंकि दोनों का गुना 18 है। तो 6 का गुना 3 से कर दो 18 होता है, दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। दोनों का गुना किया 18 आ गया और दोनों का मैंने स्क्वायर करके जोड़ा तो 45 आ गया, दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। तो दोनों को जोड़ने के लिए कहा है उसने, कहा भाई x और y हमें जोड़ के बता दो क्या होगा। x का मान मेरा 6 है, y का मान 3 है, दोनों को जोड़ लीजिए, यही तो कहा उसने, दोनों को जोड़ लो 9 हो जाएगा। बिल्कुल सही भाई, x मेरा 6 है, y मेरा 3 है, दोनों का गुना करूं तो 18 होता है कि नहीं होता। x मेरा 6 है, 6 का स्क्वायर करूं 36, प्लस y मेरा 3 है, 3 का स्क्वायर करूं 9, 36 और 9 जोड़ूंगा तो 45 तो हो जाएगा। आया कि नहीं आया समझ में? 100% आया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अनुपात तेरह अनुपात नौ है। क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस, विक्रय मूल्य मतलब सेलिंग प्राइस, दोनों का अनुपात है तेरह अनुपात नौ, ठीक है। यदि वस्तु पर 320 रुपए की हानि होती है, कितने की हानि हो रही है? 320 रुपए की हानि होती है, तो क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का जोड़ कितना है? देखिएगा, ये मेरा कॉस्ट प्राइस है 13 रुपया, सेलिंग प्राइस 9 रुपया। अगर मैं 13 रुपए की चीज को 9 रुपए में बेचूं तो भाई 4 रुपए का हानि होगा मुझे।
प्रतिशत में हो रहा है चार रुपए का हानि और रुपए में हो रहा है तीन सौ बीस रुपए का हानि। कितने का? तीन सौ बीस रुपए का हानि। तो चार परसेंट की वैल्यू मेरी तीन सौ बीस के बराबर, तो एक की वैल्यू मेरी कितने के बराबर हो जाएगी? अस्सी के बराबर हो जाएगी। एक की वैल्यू अस्सी के बराबर हो जाएगी। तो अब से क्या पूछा उसने कि विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का जोड़। तो मेरे क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जोड़ पूछा है ना, तो मैं दोनों को जोड़ लेता हूं। क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों को जोड़ूंगा, तेरह और नौ कितना हो जाएगा? बाईस, बाईस हो जाएगा। दोनों का जोड़ पूछा है ना, तो मैंने दोनों को जोड़ लिया। एक का मान अस्सी तो बाईस का मान कितना आ जाएगा? अस्सी से गुना कर दो, ठीक है, पता चल गया, ये जीरो लास्ट में आ जाएगा। आठ दूने सोलह का छह कैरी का वन, आठ दूने सोलह कैरी का वन जोड़ दूंगा सत्रह, सत्रह सौ साठ आ जाएगा दोनों का जोड़, सत्रह सौ साठ, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब देख लेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी टैंक का एक बट्टे तीन भाग भरे होने पर उसमें 240 लीटर पानी आ जाता है, तो आधा भरे होने पर उसमें कितना पानी होगा? देखिए, कोई एक लीटर की टंकी है, कोई एक टंकी है, उसमें से भरी हुई है एक बट्टे तीन भाग, एक टंकी का एक बट्टे तीन भाग भरा हुआ है, तो जो भरा हुआ है मैं उसे माइनस कर दूंगा तो कितना खाली है ये पता चल जाएगा। तो तीन एक कम तीन, तीन में से एक घटा दो, ये हो जाएगा दो बट्टे तीन। तो मेरा दो बट्टे तीन भाग जो है ये खाली है। क्लियर है? तो देखिए, एक बट्टे तीन भाग भरे होने पर उसमें 240 लीटर पानी आ जाता है। जब एक बट्टे तीन पानी भरा होता है तो उसमें 240 लीटर पानी आ जाता है। तो मैंने इसको घटा दिया तो कितना आया? दो बट्टे तीन। तो इसकी वैल्यू कितने के बराबर है? 240 के बराबर है। ठीक है, क्लियर है? 240 के बराबर है भैया। कटा दो प्रश्न को, आपका आंसर आ गया। आ गया कि नहीं आया? सभी को मालूम है प्रश्न का आंसर आ गया। देखिए, चाहो तो मैं इसे दो से कटा दूं पहले, भाई दो से कटेगा बारह बार में, और एक जीरो लगा देंगे 120। अब 120 का गुना मैं कितने से कर दूं? तीन से बारह त्रिक का छत्तीस और एक ही जीरो कितना हो गया भैया? 360। 360 हो गया। पूरी टंकी जब भरी होगी तो उसमें 360 लीटर पानी आएगा, लेकिन उसने पूछा आधा भरे होने पर कितना पानी होगा। आधा भरे होने पर आधा कर दो, दो से डिवाइड कर दो, खत्म प्रश्न। क्लियर है? दो से कितनी बार में कटेगा? दो एक कम दो, एक बच्चे का सोलह, दो अट्ठे सोलह, एक जीरो, एक सौ अस्सी लीटर पानी आएगा आधा भरे होने पर। सी ऑप्शन सही हो गया। क्लियर है सभी को? चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, साठ आदमी चौदह दिन में 280 केजी चावल खाते हैं, तो 30 आदमी कितने दिन में 120 केजी चावल खा लेंगे? एक फॉर्मूला होता है आपका M one D one T one पूरे का बटा डब्ल्यू वन बराबर M two D two T two पूरे का बटा डब्ल्यू टू। ये फॉर्मूला होता है आपका। जो वैल्यूज दी गई हैं उन्हें ले लेते हैं, जो नहीं दी गई उसे छोड़ दो। एम का मतलब व्यक्ति, कितने व्यक्ति हैं भाई? साठ।
डी का मतलब दिन, कितना दिन ले रहे हैं, चौदह दिन। टाइम नहीं दिया गया, टाइम का मतलब जैसे प्रत्येक दिन एक घंटा काम करते हैं, दो घंटा, छह घंटा, वो टाइम नहीं दिया गया तो छोड़ दीजिए। डब्ल्यू का मतलब है वर्क, वर्क कितना है, 280 किलो चावल खाने का, तो वर्क हमें दे रखा है 280 किलो चावल खाने का बराबर। बाद में कितने व्यक्ति हो जाते हैं, 30 व्यक्ति, ठीक है। कितने दिन में पूछ रहा है, कितने दिन में, यानी कि डी टू पूछ रहा है, 120 किलो चावल खा लेंगे, यानी कि वर्क दे रखा है 120 किलो चावल खाने का, ये हमारे पास वर्क है। कटा दीजिए, प्रश्न का आंसर तो यहीं पे आ जाएगा, ठीक है। चलिए कटा देते हैं, मैं कटाऊंगा जीरो से ये जीरो कटा दूंगा, ठीक है, ये जीरो से ये जीरो कटा दूंगा, चौदह दूने का अट्ठाईस हो जाएगा, दो त्रिक का छह हो जाएगा और तीन त्रिक का नौ, नौ आ गया। इधर कितना बचा डी टू, तो नौ दिन में खा लेंगे भाई 120 किलो चावल नौ दिन में। कितने दिन में, नौ दिन में, ठीक है। नौ दिन यहां पर आपका सही आंसर है। पहले एक बार चेक कर लो, कोई वैल्यू ऐसा तो नहीं रहेगी जो कट चुकी हो, जो कटने के लिए रह गई हो, कोई ऐसी वैल्यू तो नहीं है। एक मुझे लगता है ये बारह रह गया है, मुझे ऐसा लगता है ये बारह नहीं कटा, मैं वही चीज चेक कर रहा हूं क्योंकि मैंने जीरो से जीरो कटा दिया, ठीक है, चौदह से अट्ठाईस दो बार में कटा दिया, दो से छह तीन बार में कटा दिया, ठीक है, तीन से तो तीन कट जाता है ना, ये गुना थोड़ी होगा बराबर में, तो बराबर में तो कट जाता है। तो डी टू की वैल्यू आई है बारह दिन, बारह दिन। मैं वही आपसे चेक कर रहा था, मुझे लगता है ये बारह मुझे जब दिखा मैंने सोचा कोई गलती कर दी, क्योंकि बराबर में तो कट जाता है। तो देखिए तीन एक कम तीन कटेगा, ये भी तीन एक कम तीन, तो बारह का एक से गुना हो जाएगा बारह, ठीक है, इधर डी टू बचा। आपका आंसर बारह दिन, नौ नहीं बारह दिन आपका सही जवाब। गलती मत कर देना, काटने में कोई गलती मत कर देना, चेक अवश्य करें, जरूर चेक कर लें, कोई गलती तो नहीं करी, कैलकुलेशन में काटने में कोई गलती मत करना, ठीक है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक छात्र को परीक्षा में पास होने के लिए 40% अंक लेने थे, उसने 178 अंक प्राप्त किए और 22 अंकों से फेल हो गया, तो कुल पूर्णांक कितने थे? देखिए एक तरफ तो आपको पास लिख लेना है और दूसरी तरफ भी आपको पास लिख लेना है। क्यों लिख लेना है अभी समझ में आ जाएगा प्रश्न का सबसे सरल तरीका। देखिए एक छात्र को परीक्षा में पास होने के लिए 40% अंक लेने थे। कितने अंक लेने थे भैया पास होने के लिए? 40% अंक, लेकिन उसने 178 अंक प्राप्त किए हैं। कितने प्राप्त किए उसने? उसने प्राप्त किए 178 अंक और 22 अंकों से फेल हो गया। 22 अंक से फेल हो गया। अगर ये 22 अंक इसे और मिल जाते तो ये पास हो जाता, इसीलिए हमने दोनों तरफ पास पास लिखा और इसको भी पास बना दिया। जो 22 अंकों से फेल हुआ है ये 22 अंक आप इसको और दे दिए ताकि ये भी पास हो जाए। तो 178 में 22 जोड़ देंगे, कितने अंक हो जाएंगे टोटल? 200 अंक हो जाएंगे।
ठीक है, 200 अंक यहां पे हो गए, प्रश्न खत्म। अब कुछ नहीं है भैया प्रश्न में। ठीक है, तो कुल पूर्णांक कितने थे? कुल पूर्णांक जो भी होंगे अपने आप में भैया हंड्रेड परसेंट होंगे, आप सभी जानते हैं। तो हंड्रेड परसेंट का मान निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? इस 200 में इस 40 से भाग दे देंगे, 100 परसेंट का मान निकालना है, 100 से गुना कर देंगे, आंसर आ गया। 40 से 205 बार में कटेगा, 5 का गुना 100 से कर दो, ये हो जाएगा 500। क्लियर है? बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो गया। सभी को आसानी से समझ में आ गया होगा प्रश्न। अब देख लेते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, एक परीक्षा में कमल ने 70 परसेंट अंक प्राप्त किए, उससे चार विषय में से तीन विषय में इक्यासी परसेंट, छियासी परसेंट तथा इकसठ परसेंट अंक मिले, तो चौथे विषय में उसे कितने प्रतिशत अंक मिले? भाई ये जो प्रश्न है मैं होमवर्क के लिए दूंगा, एक बार आप इस पर अपनी नजर अवश्य डालें, अपनी से खुद से करने की कोशिश जरूर करें। होमवर्क के लिए प्रश्न दिया गया है, नहीं हो पाएगा आपसे कोई बात नहीं, कमेंट कर देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसे करा दूंगा। आसान प्रश्न है, अगर नहीं हो पाए तो कमेंट जरूर कर देना, मैं जरूर करा दूंगा, लेकिन खुद से करने की कोशिश जरूर करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।